नमस्कार, VKBNews की खास सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पुणे के एक इलाके में चोरों ने विस्फोटक का उपयोग करके एक एटीएम को उड़ा दिया और लगभग 17 लाख रुपए ले भागे। तो बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान सांप के जहर से उबर चुके हैं। उन्होंने खुद बताया कि एक सांप ने उन्हें 3 बार काट लिया था। वह किस्मत वाले रहे कि घटना चिंताजनक नहीं रही। इस बीच आईआईटी संस्थान बॉम्बे के 1996 बैच के छात्रों ने लीगेसी प्रोजेक्ट के तहत संस्थान को 17 करोड़ रुपए देने का वादा किया है। उधर 5 सितारा होटल में चल रही पार्टी के दौरान खुद को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अधिकारी बताकर छापा मारने के बाद एक भोजपुरी अभिनेत्री से 20 लाख रुपए मांगकर उसे आत्महत्या के लिए मजबूर करने वाले 2 आरोपियों को पुलिस ने हिरासत में लिया है। इसके अलावा केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती पवार महाराष्ट्र के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों पर जमकर बरस पड़ी। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी एक दूसरे पर जिम्मेदारी डाल रहे हैं। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पुणे से बेहद हैरान करने वाली घटना सामने आई है। यहाँ चोरों ने एक एटीएम में विस्फोटक का उपयोग करके उसे उड़ाया और करीब 16 लाख रुपए लेकर भाग गए। घटना चिंबाली इलाके की है। रविवार तड़के यह सब हुआ है। चोरों ने प्लान बनाकर इसे अंजाम दिया है। उस समय इलाके में सुनसान था और ठीक उसी समय कुछ लोग एटीएम के पास पहुंच गए। उन्होंने जिलेटिन की छड़ों की मदद से निजी बैंक के एटीएम में विस्फोट किया। जानकारी मिलते ही बम खोजी एवं निष्क्रिय दस्ते सहित एक तकनीकी टीम मौके पर पहुंची और जांच शुरू हो गई। आसपास के सीसीटीवी कैमरों की मदद से जानकारी जुटाई जा रही है। जान जोखिम में डालकर चोरी करने वाले चोरों को लेकर तरह-तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। माना जा रहा है कि इसमें तकनीकी जानकार भी शामिल हो सकते हैं। पिंपरी चिंचवड़ पुलिस के डीसीपी बंचक इप्पर ने बताया कि पुणे शहर के समीप स्थित आलंदी के निकट रविवार तड़के चोरों ने विस्फोटकों का उपयोग करके पहले बैंक के एटीएम को तोड़ दिया और फिर उसके पैसे निकाल लिए। रिपोर्ट के अधिकारियों के हवाले से बताया गया कि लगभग 17 लाख रुपए लेकर चोर भाग गए हैं। मामले के कुछ सीसीटीवी फुटेज भी मिल गए हैं, लेकिन अभी हम चोरों की पहचान नहीं कर पाए हैं। जल्द ही इसका खुलासा होगा। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान सांप के जहर से उबर चुके हैं। उन्होंने बताया कि एक सांप ने उन्हें 3 बार काट लिया था। वह किस्मत वाले रहे कि घटना चिंताजनक नहीं रही। घटना की जानकारी मिलते ही उनके शुभचिंतक परेशान हो गए थे।
सोशल मीडिया पर शुभकामनाओं की झड़ी लगी रही। सलमान खान ने उन्हें शुक्रिया कहा है। दरअसल सलमान खान अपने बर्थडे से ठीक एक दिन पहले रायगढ़ जिले से सटे पनवेल के फार्म हाउस में मौजूद थे, जहां उन्हें सांप ने काट लिया। इसके बाद उन्हें नवी मुंबई के एक अस्पताल में ले जाया गया और रविवार को सुबह उन्हें छुट्टी दे दी गई। सलमान खान ठीक होने के बाद फार्म हाउस पर वापस आ गए थे, जहां उन्होंने अपना छप्पनवां बर्थडे सेलिब्रेट किया। मीडिया से बातचीत में सलमान खान ने बताया कि सांप अर्पिता फार्म हाउस के एक कमरे में घुस गया था, जिसका नाम उसकी बहन के नाम पर रखा गया था। सलमान खान ने बताया कि जब मेरे पिताजी को इस घटना के बारे में पता चला तो उन्होंने यह पूछने के लिए फोन किया कि क्या सांप ठीक है और जिंदा है। मैंने उनसे कहा कि टाइगर और सांप दोनों जिंदा है। सलमान खान के पिता ने उनसे पूछा कि क्या उन्होंने सांप को चोट पहुंचाई है। जवाब में मैंने कहा कि हमने इसे बहुत सावधानी और प्यार से संभाला और इसे जंगल में छोड़ दिया। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे ने हर साल की तरह सिल्वर जुबली बैच के पूर्व छात्रों के लिए विशेष आयोजन किया। इस कार्यक्रम में उन्नीस सौ छियानवे बैच के छात्रों ने लीगेसी प्रोजेक्ट के तहत संस्थान को 17 करोड़ रुपए देने का वादा किया। बता दें कि लीगेसी प्रोजेक्ट के तहत दान में मिलने वाली धनराशि को संस्थान की बेहतरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके तहत प्रयोगशालाओं और छात्रावासों के पुनर्विकास के साथ साथ छात्रवृत्ति के लिए भी धन जुटाया जाएगा। इसके साथ ही दुनिया भर के सर्वश्रेष्ठ और प्रभावशाली लोगों को आकर्षित करने के लिए young faculty awards IIT Bombay की भी शुरुआत की गई है। सिल्वर जुबली बैच ने लीगेसी प्रोजेक्ट के तहत आईआईटी बॉम्बे को 17 करोड़ रुपए राशि देने का वादा किया है। लीगेसी प्रोजेक्ट के तहत इससे जुड़े छात्र संस्थान और संस्थान में आने वाले नए छात्रों की बेहतरी के लिए दान देते हैं। आईआईटी बॉम्बे के निदेशक सुभाष चौधरी ने कार्यक्रम में शामिल हुए छात्रों और अतिथियों का स्वागत किया। उन्होंने आईआईटी बॉम्बे की सफलता की सराहना की। बता दें कि आईआईटी बॉम्बे विश्वविद्यालय रैंकिंग 2021 में पहले स्थान पर है। इस खास मौके पर पूर्व छात्रों को उनकी उत्कृष्ट सेवा के लिए सम्मानित किया गया। आईआईटी बॉम्बे के पूर्व छात्रों को दो पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। इसमें पहला विशिष्ट सेवा और दूसरा अध्याय सेवा सम्मान था। हर साल पूर्व छात्र विश्वविद्यालय की बेहतरी के लिए विभिन्न नई योजनाओं के लिए दान देते हैं। फाइव स्टार होटल में चल रही पार्टी के दौरान खुद को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अधिकारी बताकर छापा मारने के बाद एक भोजपुरी अभिनेत्री से 20 लाख रुपए मांगकर उसे आत्महत्या के लिए मजबूर करने वाले दो आरोपियों को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें कि 28 वर्षीय अभिनेत्री सलमा उर्फ संजना उर्फ जारा खातून ने 23 दिसंबर को अपने जोगेश्वरी इलाके में स्थित घर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। पुलिस को सूचना मिली थी कि एक महिला आत्महत्या करने जा रही है। सूचना तुरंत अंबोली पुलिस की मोबाइल वैन को दी गई। पुलिस मौके पर पहुंची तो दरवाजा अंदर से बंद था। पुलिस दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हुई तो महिला ओढ़नी के सहारे पंखे से लटकी मिली। उसके तुरंत नीचे उठ, उसे तुरंत नीचे उतारकर अस्पताल ले जाया गया, लेकिन दाखिल करने से पहले डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। छानबीन में पता चला कि महिला 20 दिसंबर को अपने दोस्तों के साथ सांताक्रूज इलाके के एक पांच सितारा होटल में पार्टी कर रही थी। इसी दौरान तीन लोगों ने खुद को एनसीबी का अधिकारी बताकर वहां छापेमारी का दावा किया।
आरोपियों ने महिला को और उनके दोस्तों से कहा कि उनके खिलाफ ड्रग्स लेने का मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। इससे बचना है तो उन्हें 40 लाख रुपए देने होंगे। डरी अभिनेत्री और उसके दोस्तों ने कहा कि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं, तो आरोपियों ने कम से कम 20 लाख रुपए देने को कहा। उस वक्त अभिनेत्री गिरफ्तारी के डर से पैसे देने को तैयार हो गई, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं थे और आरोपी लगातार उसे फोन कर पैसे देने को कह रहे थे। इससे परेशान होकर अभिनेत्री ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की दहशत बढ़ती ही जा रही है। सरकार हर तैयारी का जायजा ले रही है ताकि संकट काल में लोगों की रक्षा की जा सके। इसी बीच कोल्हापुर में कोरोना के मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सेवा न मिलने से नाराज केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती पवार ने प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों पर जमकर बरस पड़ी है। उन्होंने कहा कि यदि मरीजों के इलाज के लिए नागरिकों के सामने आंदोलन करने की नौबत आ रही है तो मैं सहन नहीं करूंगी। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी एक दूसरे पर जिम्मेदारी टाल रहे हैं, जबकि स्वास्थ्य विभाग सेवा देने के लिए नागरिकों के प्रति जवाबदेह है। पवार ने कहा कि कोरोना काल शुरू होने के बाद से दिल्ली में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी जरूरत पड़ने पर रात को 2-3 बजे कार्यालय में आते हैं। राज्य में सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध है, फिर भी मरीजों के परिजनों से इलाज में लापरवाही की शिकायतें मिल रही है। यदि कर्मचारी कम पड़ रहे हैं तो ठेके पर भर्ती की जाए। राज्य सरकार के पास कर्मचारियों की ठेके पर भर्ती करने का अधिकार है। इसी दौरान मीडिया से बातचीत में पवार ने राज्य के स्वास्थ्य विभाग में भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने को लेकर राज्य सरकार पर कटाक्ष किया। उन्होंने कहा कि प्रश्न पत्र लीक होने से विद्यार्थियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। यदि बार-बार परीक्षा पेपर लीक होने का मामला सामने आता रहा तो केंद्र सरकार इस पर अवश्य हस्तक्षेप करेगी।
मौसम बदल रहा है। नए साल के प्रवेश से ठीक पहले जहां उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी हो रही है, वहीं देश के कई राज्यों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। उधर काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के मौके पर शास्त्रीय विधान के विपरीत प्रधानमंत्री द्वारा पूजन कराने को लेकर विश्वनाथ मंदिर के अर्चक पंडित श्रीकांत मिश्रा पर लगे आरोपों की जांच शुरू हो गई है। तो उत्तर प्रदेश के ही कन्नौज में कारोबारी पीयूष जैन के घर से छापे में इतने रुपए मिल रहे हैं कि देश स्तब्ध है। आंकड़ा 290 करोड़ के आसपास पहुंच गया है। जीएसटी की विजिलेंस टीम पिछले लगातार 60 घंटे से सर्च ऑपरेशन चला रही है। वहीं रायपुर में आयोजित धर्म सांसद में संत कालीचरण महाराज ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नाम अपशब्द कहा है। इस बयानबाजी का घोर विरोध हो रहा है। इस बीच देश में ओमिक्रॉन का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है और अगले साल 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। चुनाव आयोग और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय इस दोहरी चुनौती को लेकर आज बैठक कर रही है। देश के इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
नए साल के प्रवेश से ठीक पहले जहाँ उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी हो रही है, वहीं देश के कई राज्यों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार 28 दिसंबर तक पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में हल्की से मध्यम छिटपुट वर्षा और हिमपात की संभावना है। इस कारण उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली, राजस्थान और बिहार में छिटपुट स्थानों पर हल्की वर्षा हो सकती है। राजस्थान में 27-28 दिसंबर के दौरान हल्की से मध्यम बारिश होने के आसार हैं, जबकि उत्तर प्रदेश में 27 से 29 दिसंबर के दौरान मध्यम से भारी वर्षा होने की संभावना है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली में 26 से 29 दिसंबर के दौरान हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना है। पटना के अनुसार प्रदेश में 28 और 29 दिसंबर को हल्के से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। एक चक्रवाती परिसंचरण दक्षिण पश्चिम बिहार और इसके आसपास बना हुआ है। सतह से 0.9 किलोमीटर ऊपर दक्षिण पूर्वी हवा का प्रसार हो रहा है। इसके प्रभाव से पटना समेत प्रदेश के अन्य भागों में बादल छाए रहने के साथ मौसम शुष्क बना हुआ है। छत्तीसगढ़ में नए साल के पहले बारिश होने के आसार है। 27 से 29 दिसंबर तक राज्य के कई जिलों में बारिश की संभावना है। झारखंड के कुछ इलाकों में बादल छाए रहने के बाद 28 से 30 के बीच कुछ इलाकों में बारिश की संभावना है। 29 दिसंबर को तेज बारिश हो सकती है, जिससे सूबे में सर्दी बढ़ सकती है। काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के मौके पर शास्त्रीय विधान के विपरीत प्रधानमंत्री का पूजन कराने को लेकर विश्वनाथ मंदिर के अर्चक पंडित श्रीकांत मिश्रा पर लगे आरोपों की जांच शुरू हो गई है। सूबे के धर्मार्थ कार्य मंत्री डॉक्टर नीलकंठ तिवारी ने मंदिर प्रशासन से सभी पक्षों से जानकारी लेकर रिपोर्ट मांगी है। मंदिर के मुख्य कार्यपालक अधिकारी डॉक्टर सुनील कुमार वर्मा ने बताया कि जांच की जिम्मेदारी अपर कार्यपालक अधिकारी को दी गई है। वहीं अर्चक श्रीकांत मिश्रा का कहना है कि मंदिर प्रशासन की ओर से पक्ष मांगा गया है, उसे एक दो दिन में उपलब्ध करा दिया जाएगा। तेरह दिसंबर को विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के बाद गर्भगृह में प्रधानमंत्री मोदी ने पूजा की थी। मंदिर से जुड़े लोगों की आपत्ति के बाद मंदिर के अर्चक पंडित श्रीकांत मिश्रा के खिलाफ जांच शुरू हो गई है। विश्वनाथ मंदिर के पूर्व न्यासी दीपक बजाज ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखकर आरोप लगाया है कि अर्चक श्रीकांत मिश्रा ने चचेरे भाई का निधन होने से सूतक काल में रहते हुए विश्वनाथ धाम के लोकार्पण की पूजा कराई थी। उन्होंने सूतक में होने की बात छिपाई थी। ऐसा करके उन्होंने सनातन परंपरा का अपमान करने के साथ अनिष्ट को आमंत्रण दिया है। सूतकग्रस्त अर्चक द्वारा पूजा पाठ कराया जाना तो दूर, विश्वनाथ मंदिर में प्रवेश करना भी शास्त्र सम्मत नहीं है। पूर्व न्यासी ने पत्र में बताया है कि अर्चक श्रीकांत मिश्र के मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले में रहने वाले चचेरे भाई रविकांत मिश्र के पुत्र वेद प्रकाश का सड़क हादसे में 5 दिसंबर को निधन हो गया था। 18 दिसंबर को वेद प्रकाश के त्रयोदशाह में शामिल होने के लिए उनकी मां और पत्नी नरसिंहपुर गई थी।
उत्तर प्रदेश के कन्नौज में कारोबारी पीयूष जैन के घर से छापे में इतने रुपए मिले कि देश स्तब्ध है। आंकड़ा 270 करोड़ के आसपास पहुँच गया है। जीएसटी की विजिलेंस टीम पिछले लगातार 60 घंटे से सर्च ऑपरेशन चला रही है। इस दौरान टीम के अफसरों को नींद लेना मुश्किल हो रहा है। कुछ हासिल करने की उम्मीद में लगातार काम में जुटे अफसरों को आँख झपकाने की भी फुर्सत नहीं मिल रही है। जानकार बताते हैं कि पीयूष के परिवार की माली हालत पिछले पंद्रह साल में पूरी तरह बदल गई। इसके पहले परिवार के पास जैन स्ट्रीट के मौजूदा मकान का एक छोटा सा हिस्सा ही था। आर्थिक हालात बदले तो आसपास के दो मकानों को खरीदकर एक कर दिया गया। दावा किया जाता है कि करीब 700 वर्ग गज के इस मकान को बनवाने के लिए जयपुर से कारीगर बुलवाए गए थे। मोटी मोटी दीवारें, महँगे एयर कंडीशनर, स्टील की बालकनी और दरवाजे इस कोठी को बाकी मकानों से एकदम अलग बनाते हैं। इतना बड़ा कारोबार और जोखिम होने के बावजूद घर के किसी भी बाहरी हिस्से में एक भी सीसीटीवी फुटेज नहीं दिखा। घर भी ऐसा बना हुआ है कि दूसरे मकानों से बालकनी के अलावा कुछ नहीं दिखता। एक स्थानीय शख्स के मुताबिक भले ही बाहरी लोग पीयूष और उनके परिवार की हैसियत का अंदाजा नहीं लगा पाए, लेकिन कन्नौज में बिजनेस से जुड़ी लॉबी में पीयूष और अमरीश का नाम पूरे सम्मान से लिया जाता है। इन दिनों देश के अलग अलग राज्यों में धर्म संसद का आयोजन किया जा रहा है। इन सभी जगहों से विवादित बयान भी सामने आ रहे हैं। रायपुर में आयोजित धर्म संसद में संत कालीचरण महाराज ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को गाली दी है। साथ ही मंच से कई अपशब्द कहे हैं। इससे धर्म संसद में आए महंत रामसुंदर दास नाराज हो गए और मंच छोड़कर चल दिए। कालीचरण महाराज का ये वीडियो वायरल है। ये वही महाराज है जिनका पिछले साल शिव तांडव स्त्रोत करते हुए वीडियो वायरल हुआ था। दरअसल रायपुर में आयोजित दो दिवसीय धर्म संसद में पूरे देश के जाने माने संत इकट्ठा हुए थे। इसका आयोजन रावण भाटा मैदान में किया गया था। रविवार को संबोधन के दौरान कालीचरण महाराज ने विवादित बयान दिया है। कालीचरण महाराज ने मंच पर आने के बाद कहा कि इस देश पर वही राज करेगा जो हिंदू हित की बात करेगा। विवादित संत ने कहा कि इस्लाम का मकसद राजनीति के जरिए हमारे राष्ट्र पर कब्जा करना है। अभी हाल ही में उन लोगों ने दो देशों पर कब्जा किया है। इसके बाद कालीचरण ने पाकिस्तान के बंटवारे को लेकर महात्मा गांधी को अपशब्द कहे। साथ ही हत्यारे नाथुराम गोडसे की तारीफ की। इसके बाद कालीचरण और भड़काऊ बयान देते रहे। कालीचरण का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस पर विवाद शुरू हो गया है। सभी राजनीतिक दलों ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। कुछ लोगों ने यह भी कहा है कि कालीचरण पहले साबित करे कि वह संत है कि नहीं। देश में ओमिक्रॉन का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। इस खतरे के बीच अगले साल पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव सरकार के लिए कड़ी चुनौती साबित होने वाले हैं।
इसी बीच चुनाव आयोग और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के बीच अहम बैठक होने वाली है। बताया जा रहा है कि देश में कोरोना की विकराल स्थिति को देखते हुए कोई अहम फैसला लिया जा सकता है। गोवा, पंजाब, उत्तराखंड और मणिपुर विधानसभाओं का कार्यकाल अगले साल मार्च में अलग अलग तारीखों पर समाप्त हो रहा है, जबकि उत्तर प्रदेश में विधानसभा का कार्यकाल मई में समाप्त होगा। निर्वाचन आयोग अगले महीने चुनाव की तारीखों की घोषणा कर सकता है। आयोग चुनाव प्रचार, मतदान के दिनों और मतगणना की तारीखों के लिए अपने कोविड 19 प्रोटोकॉल में सुधार को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण से सुझाव भी मांग सकता है। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश में चुनावी तैयारियों का जायजा लेने के लिए मंगलवार को मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों के राज्य का दौरा करने का कार्यक्रम है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति शेखर यादव की पीठ ने बृहस्पतिवार को सरकार को निर्वाचन आयोग से उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को एक या दो महीने के लिए टालने और कोविड 19 की तीसरी लहर की आशंका के बीच सभी राजनीतिक रैलियों पर प्रतिबंध लगाने पर विचार करने का आग्रह किया था।
दुनिया अभी तक इस गुत्थी को सुलझाने में परेशान ही रही है कि पहले मुर्गी आई या अंडा, पर ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने इसका पता लगा लिया है। वहीं रूस के जरिए अफगानिस्तान में भारत की एंट्री को लेकर पाकिस्तान बुरी तरह परेशान है। सेंट्रल एशिया के देशों में हथियारों के उत्पादन में रूस और भारत के बीच एक अहम करार हुआ है। तो पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख रशीद अहमद ने पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की देश में वापसी को लेकर एक बड़ा बयान जारी किया है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि उनके लिए टिकट के पैसे वो खुद के लिए खुद देने के लिए तैयार है। इसी बीच कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि चीन वेस्टर्न कंट्रीज को एक दूसरे के खिलाफ लड़ाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो वर्ल्ड इकोनॉमी और मार्केट पर एक साथ कब्जा कर सके। उधर तालिबान हुकूमत ने महिलाओं के अकेले सफर करने पर रोक का फरमान जारी किया है। इसके अनुसार वो औरतें जो पुरुष रिश्तेदार के बिना लंबी दूरी का समय तय करती है, उन्हें सवारी गाड़ी में नहीं बैठाया जाए। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दुनिया में पहले मुर्गी आई या अंडा, इसका जवाब वर्षों से वैज्ञानिक तलाश रहे थे। अब ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने इसका जवाब ढूंढ निकाला है। ब्रिटेन के वैज्ञानिकों के मुताबिक दुनिया में सबसे पहले मुर्गी ही आई थी। ब्रिटेन के शेफील्ड और वारविक विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने इस पर एक अध्ययन किया है। अध्ययन के लेखक डॉक्टर कोलिन फ्रीमैन का कहना है कि दुनिया भर के वैज्ञानिक वर्षों से इसका जवाब तलाश रहे थे कि पहले मुर्गी आई या अंडा। फ्रीमैन ने कहा कि अध्ययन के दौरान कई वर्षों तक इसका जवाब नहीं मिल पाया था। अब यह साबित हो गया है कि पहले मुर्गी ही आई थी। शोधकर्ताओं का कहना है कि अंडे के तैयार होने के लिए ओवोक्लाइडिन नामक प्रोटीन जरूरी होता है। यही प्रोटीन अंडे के निर्माण के लिए जरूरी होता है। यह खास तरह का प्रोटीन गर्भवती होने के दौरान मुर्गी के गर्भाशय में बनता है।
इससे साफ होता है कि पहले मुर्गी ही आई थी, अंडा नहीं। शोधकर्ताओं ने अध्ययन के दौरान पता लगाने के लिए हाईटेक कंप्यूटर हेक्टर का इस्तेमाल किया। इस दौरान वैज्ञानिकों ने अंडे के खोल का मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर समझा। अध्ययन के दौरान पाया गया कि ओवोक्लाइडिन प्रोटीन की मदद से कैल्शियम कार्बोनेट अंडे के खोल में बदलने लगते हैं। धीरे-धीरे यह खोल सख्त होने लगता है। ज्यादातर मुर्गियां 24 से 36 घंटे में अंडे देती है। भारत और रूस के बीच इसी महीने की शुरुआत में देश से बाहर हथियारों के निर्माण को लेकर सहमति बनी है। हालांकि इसे लेकर कोई करार नहीं हुआ है, लेकिन दोनों देशों के बीच नॉन पेपर एक्सचेंज हुआ है। इसके तहत सेंट्रल एशिया के देशों कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान में हथियारों के उत्पादन का प्रस्ताव है। यह उत्पादन इन देशों में स्थित सोवियत काल की फैक्ट्रियों में ही किया जाएगा। कहा जा रहा है कि यहाँ बने हथियारों को सेंट्रल एशिया के देशों को दिया जाएगा। इसके अलावा भारत की जरूरतें भी पूरी हो सकेंगी। माना जा रहा है कि भारत एक बार फिर से अपनी पैठ पड़ोसी मुल्क में मजबूत करने की स्थिति में आ गया है। अब यदि सेंट्रल एशिया के देशों में भारत हथियारों के उत्पादन का काम करता है तो यह बड़ी सफलता होगी। इसकी वजह यह है कि भारत लंबे समय से हथियारों के आयातकर्ता की बजाय एक्सपोर्टर बनना चाहता है। इस लिहाज से सेंट्रल एशिया के देशों में हथियार उत्पादन बड़ी सफलता होगी। दशकों से भारतीय सेना में भी रूस के बने कई हथियारों, मिलिट्री वाहनों और अन्य उपकरणों का इस्तेमाल किया जा रहा है। हथियारों के निर्यातक देश बनने की दिशा में भारत के लिए यह अहम कदम होगा। इसके साथ ही भारत को सेंट्रल एशिया के मुस्लिम बहुल देशों में अपनी पैठ मजबूत करने में मदद मिलेगी। इससे अफगानिस्तान में भी भारत मजबूत स्थिति में आ सकेगा। रूस के जरिए अफगानिस्तान में भारत की एंट्री पाकिस्तान को भी चिढ़ाने वाली होगी। पाकिस्तान के गृहमंत्री शेख रशीद अहमद ने पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की देश में वापसी को लेकर एक बड़ा बयान जारी किया है। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ पर तंज कसते हुए कहा कि अगर वह लंदन से पाकिस्तान वापस लौटना चाहते हैं तो उनके लिए टिकट के पैसे वह खुद देने के लिए तैयार है। बता दें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के प्रमुख नेता व पूर्व पीएम नवाज शरीफ साल 2019 में अपने इलाज के चलते ब्रिटेन की राजधानी लंदन में है। गृह मंत्री शेख रशीद ने कहा कि नवाज शरीफ ने काफी नाटक करने के बाद देश छोड़ा था, जिसके बाद वह लंदन चले गए थे। पूर्व पीएम ने लंदन रहने के समय से किसी भी डॉक्टर से परामर्श नहीं किया है। इससे लगता है कि वह पूरी तरह से स्वस्थ है और लंदन में बैठकर पाकिस्तान की न्यायपालिका और सेना को लेकर बयान जारी कर रहे हैं। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी को लेकर तरह-तरह की बातें सामने आ रही थी। इसी बीच अब गृह मंत्री के बयान के बाद पाकिस्तान की राजनीति में काफी हलचल पैदा हो गई है। साथ ही इससे इमरान खान की सरकार के लिए मुश्किलें भी पैदा हो सकती है। पाकिस्तान के एक टीवी चैनल ने बताया कि अगले आम चुनाव से पहले पहले नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी को लेकर तनावपूर्ण राजनीतिक माहौल के बीच देश में नई बहस छिड़ गई है। साथ ही खैबर पख्तूनख्वा के स्थानीय निकाय चुनाव में इमरान की पार्टी की हार से इमरान खान की लोकप्रियता कम हो रही है।
कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने पश्चिमी देशों को चीन की साजिश के खिलाफ आगाह किया है। ट्रूडो ने कहा, पश्चिमी देशों को चीन की साजिश के खिलाफ सतर्क हो जाने की जरूरत है। चीन वेस्टर्न कंट्रीज को एक दूसरे के खिलाफ लड़ाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो वर्ल्ड इकोनॉमी और मार्केट पर एक साथ कब्जा कर सके। अब वक्त आ गया है कि सभी पश्चिमी देश चीन की साजिशों को मिलकर जवाब दे। ट्रूडो के पहले अमेरिकी सीनेटर टॉम लेंथर ने भी इसी तरह की बात कही थी। अमेरिका ने हाल ही में चीन की कुछ कंपनियों के खिलाफ प्रतिबंध लगाया है। ट्रूडो ने कहा कि चीन हमारे खिलाफ अजीब खेल खेल रहा है, इसे साजिश ही समझा जाना चाहिए। वो पश्चिमी देशों को एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है, उन्हें लड़ा रहा है। इसके जरिए वो बाजार का फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। चीन की गलत नीतियों और साजिश वाली डिप्लोमेसी की झलक हम हांगकांग में देख चुके हैं। वहां लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है, उइगर मुस्लिमों को टॉर्चर किया जा रहा है। बता दें कि इस महीने की शुरुआत में अमेरिका, कनाडा, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने चीन के बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक्स का डिप्लोमेटिक बॉयकॉट करने का फैसला किया था। इसका मतलब यह है कि इन देशों के एथलीट्स तो बीजिंग जाएंगे, लेकिन कोई डिप्लोमेट टीम के साथ नहीं जाएगा। चीन पश्चिमी देशों के इस कदम से बौखलाया हुआ है। उसने धमकी दी है कि वो सही वक्त पर वेस्टर्न ब्लॉक को इस हरकत का जवाब देगा। विंटर ओलंपिक फरवरी 2022 में बीजिंग में होंगे। तालिबान हुकूमत ने महिलाओं के अकेले सफर करने पर रोक का फरमान जारी किया है। तालिबान की तरफ से जारी बयान में कहा गया, वो औरतें जो पुरुष रिश्तेदार के बिना लंबी दूरी का सफर तय करती है, उन्हें सवारी गाड़ी में नहीं बैठाया जाए। इसी के साथ वाहन मालिकों से कहा गया है कि सिर्फ इस्लामिक हिजाब पहनने वाली महिलाओं को ही वाहन में बैठाया जाए। तालिबानी प्रवक्ता सादिक अफीक मुजाहिर ने कहा कि 45 मील से ज्यादा की दूरी तय करने वाली औरतों के साथ अगर कोई पुरुष रिश्तेदार नहीं है तो उन्हें पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नहीं बैठाना चाहिए। इससे पहले महिला किरदारों वाले टीवी सीरियल्स पर रोक लगाने का आदेश दिया था। मुजाहिर ने यह भी कहा कि वो महिलाएं जो सफर करना चाहती हैं, उनके लिए इस्लामी हिजाब पहनना अनिवार्य होगा। इसके अलावा आम लोगों से अपनी गाड़ियों में म्यूजिक नहीं बजाने के लिए भी कहा गया है। महिला न्यूज एंकर्स को एंकरिंग के दौरान भी हिजाब पहनना होगा। अगस्त में सत्ता संभालने के बाद तालिबान ने आम लोगों को कई छूट देने का वादा किया था, जबकि इसके उलट अफगान औरतों पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए। तालिबान नेता नेमतुल्लाह बरकजी ने हाल ही में दुकानों के बाहर लगे महिलाओं के तस्वीर वाले बोर्ड हटाने के आदेश दिए थे। महिलाओं की तस्वीर हटाने के पीछे इस्लामी नियमों का हवाला दिया गया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।